नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिखाधूरिया कि 11,000 NGO ने आवेदन किया और उनके लाइसेंस नवी ने कृत किये गए सुप्रीम कोट ने कहा कि वो फिलहाल दखल देना नहीं चाहता है इस मामले के सुनाई अब बात में होगी कोट ने कहा कि सरकार का कहना है कि आवेदन करने वालों के लिए पहले ही पढ़ा दिया गया है 6,000 NGO हैं जिनका विस्तार नहीं किया गया है इनमेत रुपती देवस्थानम आदी भी शामिल है दरेसल 6,000 से ज्यादा NGO का FCRA पंजी करन रद करने को चुनाधी देने वाली याचिका सुप्रीम कोट में दाकिल की गई थी याचिका में कहा गया कि कम लाइसेंस रद करने से COVID रहत प्रयासों पर असर पढ़ सकता है याचिका में गैर सरकारी संगटनों के FCRA लाइसेंस तब तक बढ़ाने की मांगी गई है जब तक की COVID को राष्ट्रे आपदा के रूप में अधी सूचित रखा जाता है आपको बता दें अमेरिका के NGO Global Peace Initiative में याचिका दाकिल की है याचिका में मदर तेरेसा के द्वारा शिवुकिये गे Missionary of Charity का भी जिक्र है हाला कि केंदर ने 6 जनवरी को उसकी FCRA लाइसेंस का नवीनी करण कर दिया था याचिका में कहा गया कि इन गैर सरकारी संगटनों के द्वारा लाखों भारतियों की मदद की जाती है इन हजारों गैर सरकारी संगटनों के FCRA पंजिकरन को अचानक और मनमाने धंग से रद करना संगटनों उनके कारेकरताओं के साथ साथ उन भारतियों के अधिकारों का भी उलंगान है जिनकी मुझ सिवा करते हैं विशे शूप से ऐसी समय में प्रासंगिक है जब देश COVID-19 की तीसरी लहर का सामना कर रहा है आपको बता दें इस समय करीब 6,000 गैर सरकारी संगटनों के लाइसंस रद करने से रहत प्रयासों में बाधा आ सकती है और जरुत मंद नागरी को कुछ साहता से वंचित किया जाएगा महामारी से निपटने में मदद करने में गैर सरकारी संगटनों की भूमीका को केंदर सरकार नीतियायों गोर खुल प्रधारमंत्री करेली ने भी स्विकार किया है उस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अबडेट के लिए आप बने रहें वन इजिया हिंदी के साथ